इस नमंस्कार मेरे पिर्ये चात्रो वेल्डर टूल्स एंड एक्यूपमेंट के उपर 9 इस्टोप 50 कुषेंस की नहीं है dzजञ जो वीडियो, उसमें हमने 10 कुषेंस कुषेंस कंप्लीट कर लिये हैं से हमारा नय वीडियो श्टार्ट करते हैं तो चलिए फटाफटर श्टार्ट कर लेते हैं हमारा 11 कुशन है वाट इस दा इस्टेंडर्ड लेंथ ओफ हैक्सा हैक्सा की मानक लंबाई कितनी होती है आपको पता है हम मेटलिक जोब को काटने के लिए हेक्सा काप्यों अक्सर करते रहते हैं तो उसी के बारे में पुछा गया कि जो हेक्सा होता है उसकी स्टेंडर्ड लेंथ कितनी होती है इसमें हमारा राइट अंसर आ जाएगा ओप्शन डी 250 से 300 mm तक जो है हमारे इस्टेंडर्ड हेक्सा फ्रेम की लेंथ होती है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले किशन के और हमारा अगला किशन है किशन नमबर 12 कि इस्ट करीबर किसमेंडर्ड वहती है q मेंट्टक बना होता है आपके सामने देखिए बडान सा और शांदर्स चित्र आपके सामने दिया वाह है विल्कुल इशफश्ट चित्र आपको दिया है यह हमारा क्या होता है subscriber होता है जिसकी साहिता से हम job के उपर निशान बनाते हैं marking करते हैं तो इसी के बारे में पूचा गया कि जो subscriber है ये किस metal का बना होता है तो इसके लिए हमारे सामने चार option है पहला है mild steel दूसरा है brass तीसरा है tungsten steel और चोता है high carbon steel तो आपको तो answer पता चली गया होगा तो इसमें हमारा right answer है option D high carbon steel यानि कि subscriber high carbon steel का बना होता है चली बढ़ते हैं हमारा अगला question है question number 13 V block is made of which metal V block किस दातू का बना होता है देखिए आपके सामने V block रखा हुआ है हमसे question में यही पूचा जा रहा है कि यह जो V block है यह किस metal का बना होता है तो देगे विकल्पों में से हमारा right answer आजाएगा option B cast iron का यह V block cast iron का बना होता है देखिए हमारे welding और fitting work के अंदर यह V block अक्सर use आते रहता है job को सहारा देना हो job को stable करना हो job को mode ना हो ठीक है तो यह एक multi purpose tool है जिसका ओप्यों करते हुए हम welding कारे या fitring कारे संपन करते हैं आगे बाद समझ में चली तो बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question है question number 14 scraping किसे कहते हैं what is scraping तो इसके लिए हमारे सामने चार विकल्प दिये गए है to cut यानि कि काटने के किरिया को to break या तोडने के किरिया को to cleaning साफ करने के किरिया को या फिर shining यानि कि खुरोचने या चिकने करने की किरिया को तो इसमें से हमारा right answer हो जाएगा option D shining यानि कि किसी भी job की surface को साफ करना, clean करना, खुरेचना यानि कि उस सर्फेस के उपर शाइनिंग लाने की जो प्रोसेस होती है उसी को हम क्या कहते है स्क्रेपिंग कहते है आगए बात समझ में नो डाउट चली बढ़ते हैं आगए हमारा अगला क्यूशन है क्यूशन नमबर 15 विच मेटल इस दा पंच मेडव आपके सामने देखिए सारे पंच रखे हो हैं अलग-अलग परकार के पंच है और इनका अलग-अलगी ही उप्योग होता है क्यूशन नमें हमसे यही पूचा जा रहा है कि यह जो पंच है यह किस मेटल के बने होते हैं जिसके लिए हमारे सामने चार विकर्ब दिये गए है A. Mildy Steel B. Cast Iron C. High Carbon Steel D. Stainless Steel तो इसमें हमारा राइट आंसर हो जाएगा Option C High Carbon Steel यानि कि जो पंच है यह High Carbon Steel के बने होते हैं आगई बात समझ में चलिए बढ़ते हैं अगले क्यूशन के और हमारा अगला क्यूशन है Question No.16 Stock and Blade are the part of which metal यानि कि इस्टोग और जो Blade होता है वो किस ओजार का भाग होता है तो वेशे तो आपके सामने यह ओजार ही दिखा दिया है तो आप तो आंसर जान ही गए होंगे तो आप देख सकते हैं यह जो पार्ट है यह जो पार्ट है यह कहलाती है Blade और यह वाला जो पार्ट है यह कहलाता है Stock तो इन दोनों से मिलकर जो हमारा Tool तियार होता है वो होता है Option B Tri-Square इसे क्या कहते हैं? Tri-Square कहते हैं ठीक है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्यूशन के और हमारा अगला क्यूशन क्यूशन नमबर 17 At what degree angle are the teeth of a single cut file? Single cut file के दाते कितने डिगरी पर होते हैं? देखे हमारे सामने यह single cut file भी दी हुई है ठीक है? और आप देख सकते हैं इसके face पर यह जो इस तरह से teeth कटे हुए है cut file की बात हम से पूच रहा है तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option D 60 to 70 degree यानि कि यह जो angle बनता है teeth का वो बनता है 60 से 70 degree के बीच में ठीक है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्यूशन के और हमारा अगले क्यूशन है question number 18 on what are the measurement marks made on tri square? यानि कि यह जो tri square है आपके सामने इसके उपर कौन से पार्ट के उपर जो है marking के निसान बने होते हैं जैसे कि centimeter inches mm तो यह जो marking के निसान है वो कौन से पार्ट पर बने होते हैं तो आपके सामने देख रहे हैं आप ये जो पार्ट है इसके उपर ये निसान बने हैं और ये जो पार्ट है वो क्या कहलाता है ये कहलाता है बलेड क्या कहलाता है बलेड क्या कहलाता है बलेड आगे वा समझ में और ये वाला जो पार्ट है ये कहलाता है इस टोक क्या कहलाता है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले क्यूशन के और हमारा अगले क्यूशन है क्यूशन नमबर 19 हैमर वेट अप टू 250 ग्राम यानि कि किस हैमर का वजन जो है 250 ग्राम तक होता है तो देगे विकलपो में से हमारा राइट आंसर आजाएगा ओप्शन डी मार्किंग हैमर देखिए इस प्रकार के जो हैमर हो है कि जो 200 ग्राम यानि 250 ग्राम जिस हैमर का वजन होता है वो हैमर पतता है तो इसमें हमारा राइट अंसर आपको पता ही है मारकिंग है इसमें राइट हो जाएगा ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगला क्यूशन के और हमारा अगला क्यूशन है क्यूशन नंबर 20 विच मेटल इस दा वर्णियर के लिपर आर मेड ओफ वर्णियर के लिपर किस दातों के बने होते हैं देखें यह बेनिफिट होता है प्रैक्टिकल क्यूंकि हम टूल्स को हुब हुब देख भी रहे हैं तो अब आप समझ गए हैं यह हमारा वर्णियर के लिपर है और इसी के बारे में पूछा जा रहा कि यह वर्णियर के लिपर की पूरी बोडी है यह किस मेटल की बनी होती है तो इसमें हमारा राइट आंसर आजाएगा option D stainless steel ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले क्यूशन के और हमारा अगला क्यूशन है क्यूशन नंबर 21 इफ दा होल ओफ दा गेस नोजल गेट्स ब्लोक देन विट विच टूल विल इट भी क्लीन इट यानि कि यदि गेस वेल्डिंग नोजल का सुराख बंध हो जाए या उस को किस टूल की साहिता से क्लीन करेंगे उस होल को किस टूल की साहिता से हमें क्लियर करेंगे तो इसमें हमारा राइट आंसर आजाएगा option D tip cleaner आप देख सकते हैं आपने देखते ही समझ गयोंगे कि यह कौन सा टूल है यह हमारा tip cleaner देखिए इसमें बारिक बारिक पिन होती ह है आप देख सकते हैं यह बारिक बारिक पिन है तो जो नोजल के साइज होती है जो नोजल का सुराक होता है उसके according अलग-अलग size की इसमें पिन dan को इस होल के इंदर डालगे के लिए तो हमारी जो नोजल का जो सुराक ब्लोक हो था ठीक है वो clean हो जाता है ठीक है इसके साथ इसकी एक छोटी से इसमें फाइल भी लगी होती है जिसकी साथ हम उसकी tip को उपर से clean कर सकते हैं तो यह है practical चीजें देखने से यह सारी चीजें एक question करते हैं उसके साथ 2-3 question automatic clear हो जाते हैं तो continue बने रही है इसी प्रकार से हम आपके लिए हमेशा question answer लाते रहेंगे चलिए बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question है question number 22 how is the length of measured यानि कि जो file है आपके सामने एक file tool है हमारा हमसे पूछा चारा कि file के लंबाई कैसे मापी जाती है यह कहां से कहां तक मापी जाती है तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option d file की जो length है वो hill से tip तक मापी जाती है देखिए आप देख सकते हैं diagram में भी दिखाए गया कि यह वाला पार्ट जो है हिल के लाता है यहां तक का पार्ट के लाता है हिल के लाता है और इस file का जो tip है यह वाला पार्ट टिप के लाता है ठीक है तो इन दोनों के बीच का जो gap है जो distance है जो लंबाई है वो ही file की length के लाती है आगए बात समझ में ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question है question number 23 welding tool is shown in figure चित्र में कौन सा welding ओजार दिखाया गया है आपके सामने बहुत ही सुन्दर चित्र दिखाया गया है एक hammer है तो यह पूछ रहा है कि यह कौन सा hammer है question में से क्या पूछ रहा है कि यह जो आपके सामने hammer है यह किस type का hammer कहलाता है तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option A ball pin hammer यानि कि इस hammer की जो उपर की जो face है यह ball type में है यानि कि गोल-गोल है ठीक है तो इसी के अनुसार इस tools का नाम रखा गया है इस hammer का नाम रखा गया है यह है ball pin hammer आगे बाद समझ में चले बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question है question number 24 which equipment is shown in figure चित्र में कौन सा उपकरन दिखाया गया है बहुत ही काम की चीज आपको आज इस question के अंदर दिखाई जा रही है कोई भी बच्चा admission लेता है तो सबसे पहले इनी tools के साथ आपका introduction होता है practical start होता है आप जान भी गये होंगे जी हाँ इस tools का नाम है bench wise क्या नाम है bench wise आगे आपका समझ में चले बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question है question number 25 which tool is shown in figure चित्र में कौन सा welding ओपकरन दिखाया गया है बहुत ही श्यांदार फिर से एक अच्छा और helping tool हमारे सामने आ गया है इसका नाम है option D wire brush हमारे जोब को साफ करने के लिए ठीक है जोब की बीड को clean करने के लिए हम इस wire brush का उपयोग करते हैं ठीक है आगे बात समझ में चले बढ़ते हैं अगले question के ओर हमारा अगला question है question number 26 which metal is the triscar blade made of triscar का blade किस दातों का बना होता है देखिए बहुत interesting question है और इस प्रकार की question आते भी है अब बात कर रहा है blade की आपके सामने यह triscar की blade है जिसके ओपर सारी marking बनी हुई है इंच की centimeter की और mm की तो हमें इसी बारे में पूँच रहा है कि यह जो blade है triscar की यह किस metal की बनी होती है तो देगे विकलपों में से हमारा right answer हो जाएगा option a stainless steel की यह blade किस दातों की बनी होती है stainless steel की और साथ इमें एक और question बनता है कि यह जो stock है फिर यह किस दातों का बनता है stainless steel का बनता है क्या बिल्कुल गलत यह cast iron का बनता है किसका बनता है cast iron का तो यह कि tri square की blade stainless steel की बनती है और इसका जो stock है वो है cast iron का बना होता है आगे बाद समझ में इस प्रकार से हम questions पढ़ेंगे समझेंगे practically चीजों को देखेंगे तो हमें कभी question को नहीं भूलेंगे और कभी question के अंदर confused भी नहीं होंगे ठीक है चलिए बढ़ते हैं आगले question के और हमारा अगला question है question number 27 which metal is the standard steel rule made of standard steel rule किस दातू का बना होता है आपके सामने steel rule एक steel का scale रखा हुआ है उसी के बारे में पूछ रहा है कि यह जो steel का scale है जिसको हम steel rule कहते हैं यह किस metal का बना होता है तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option A stainless steel का यह किस का बना होता है इस्टेल एस इस्टेल का बना होता है आगे बार समझ में चलिए बढ़ते हैं अगले question के और हमारा अगला question question number 28 from where to where the size of the caliper is measured यानि की caliper जो है उनका size कहां से कहां तक मापा जाता है कि इसकी लंबाई कितनी है किस size का caliper है आपके सामने यह सारे caliper दिखाए गए हैं तो question में यही पूचरा कि इनकी माप कैसे करेंगे कि यह कितनी लंबाई के हैं किस size के हैं ठीक है तो बहुत ही आसान question है लेकिन important question है समझेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे तो मैं बता देता हूँ आपको कि कहां से कहां तक इसको मापा जाता है देखिए आपके सामने यह जो rivet है जो joint है दोनों leg का वहां से लेकर और यह जो नीचे वाला tip है leg का जो nock है वहां तक की जो length होती है उसी के अनुसार इस caliper को मा आपा जाता है तो इसमें right answer आजाएगा option d point से rivet के मद्धे तक यानि कि यह point आ गया ठीक है यह point आ गया और यह आ गया इसका rivet तो यहां से यहां तक की जो distance है जो लंबाई है उसी से इसका measurement किया जाता है कि यह जो केली पर है इतनी लंबाई का है या इतनी size का है ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले question के ओर बहुत ही शांदर आपको समझ में आ रहे होंगे सारे question मुझे यकीन है कि आपको सारे question समझ में आ रहे हैं फिर भी अगर कोई doubt रह जाता तो आप मुझे comment में comment भी कर सकते हैं हमारा अगला question है question number 29 why is the undercut kept under the blade of the triscare triscare के blade के नीचे undercut क्यों रखा जाता है पहले तो हम देख लेते हैं कि undercut होता क्या है देखें मैं आपको दिखा देता हूँ पहले तो question स्केना क्या चाहता है आप देख सकते हैं हमारे सामने यह triscare है हमारे सामने यह triscare है question पूझ रहा है कि यह जो देखें आप marking की हुई है slot की यह जो slot की marking है आप देख रहे हैं यह slot कटा हुआ है यहां blade की नीचे तोड़ा undercut कटा हुआ है इसी के बारे में पूझ रहा है कि यह undercut क्यों रखते हैं यहां पर यह undercut क्यों रखते हैं तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option C to position the corner on the job जो उपर corner को इस्थान देने के लिए यानि कि कोई भी 90 degree के अंदर अगर हम job को map ने चाते हैं मेजर करना चाते हैं उसके उपर हमारा यह जो ट्राइस कर रहा है अच्छे से बैठ जाए उसके corner तक हम मेजर कर सकें सहीन आप ले सके इसलिए हमें यहां पे slot दिया हुआ रहता है आगे बास समझ में तो यह question कहीं बार आता है और कहीं बच्चे इसको गलत भी कर देते हैं लेकिन जब आप इस तरह से questions को पढ़ेंगे इस तरह से questions को समझेंगे तो कभी आप गलत नहीं कर पाएंगे ठीक है और उसके लिए मैं हूँ आपको समझाने के लिए ठीक है तो हमारा अगला question है question number 30 how is the size of the tri-scar measured? यानि कि tri-scar का जो size है वो कैसे मापा जाता है कि कितनी लंबाई का हमारा tri-scar है तो इसमें हमारा right answer आजाएगा option D by the length of the blade यानि कि blade की लंबाई के अनुसार हम कह सकते हैं कि यह हमारा जो tri-scar है इस size का है और वो किस परकार से कहेंगे देखिए यह है blade यह है हमारी blade तो इसकी जो length है यहां से यहां तक की जो length है जिस पर marking होती है उसी आदार पर हमारे tri-scar का measurement होता है कि एक fit का tri-scar है एक dead fit का tri-scar है एक two feet का tri-scar है हम blade की लंबाई के नुसार है इसको measure करते हैं आगे बाद समझ में तो इस परकार से हमने यह 30 questions complete कर लिए हैं अभी हमारे 20 questions जो हैं और बचे हैं हमारे tools and equipment की पहली स्रंकला के बहुत जल्दी हमारे अगले वीडियो के साथ हम फिर मिलते हैं तब तक आप CTI का exam औ और इसरो का exam नजदीक आगे है तैयारी कीजिए questions को देखे समझे और मुझे comment करें अगर आपको और भी other questions के बारे में जानकारी चाहिए तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ नमस्कार